नमस्कार दोस्तों, मैं Sonu और आप देख रहे हैं Technical sonu tech channel. इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा Bathroom फिटिंग आप कैसे करेंगे, किस तरह से पाइप को आपको फिट करना है, मेन आउटलेट कैसे निकालेंगे, Diverter आप कैसे इंस्टॉल करेंगे, वॉल मिक्सर का पॉइंट आप कैसे बनाएंगे, किचन में सिंक मिक्सचर का पॉइंट आप कैसे बनाएंगे, किस तरह से मेन आउटलेट निकालना है, पूरी कंप्लीट जानकारी डिटेल में आज आपको दूंगा। आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिए। अभी देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पाइपलाइन इस तरह से नीचे आ रहा है। देखिए यहाँ पे ये एक इंच का पाइप है लेफ्ट साइड में, जो कि आप देख रहे हैं ये मोटर का पॉइंट है। उसके बाद राइट साइड में यहाँ पे बना है वॉल मिक्सर का पॉइंट। वॉल मिक्सर का पॉइंट आप किस तरह से बनाएंगे, क्या ध्यान रखेंगे, चलिए मैं समझाता हूँ। वॉल मिक्सर का पॉइंट हमेशा लेफ्ट साइड में हॉट वाटर रहेगा, राइट साइड में हमेशा कोल्ड वाटर रहेगा। उसके बाद ये ऊपर वाला Shower का है। डिस्टेंस मैं आपको बताता हूँ हॉट एंड कोल्ड के बीच का कितना रखना है, उसके बाद Shower वाले का कितना रखना है। देखिए हॉट एंड कोल्ड का बीच का जो डिस्टेंस है वो मिनिमम आप छः इंच रखेंगे, मैक्सिमम सात इंच रखेंगे। उसके बाद Shower वाला ये, ये जो आउटलेट है इसको आप मिनिमम सात इंच रखेंगे और मैक्सिमम इसको आप आठ इंच रखेंगे। आठ से ज़्यादा मत रखना, नहीं तो फिर इंस्टॉल होने में दिक्कत हो सकता है। एक्स्ट्रा अलग से आपको जो एल बैंड है वो परचेज करना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको बनाना है यहाँ पे वॉल मिक्सचर का पॉइंट। ये वॉल मिक्सचर का हो गया पॉइंट। अब इस तरह से ये, ये लाइन आगे जा रहा है अपना वॉल मिक्सर वाला। देखिए दोनों पाइपलाइन यहाँ से आ रहा है हॉट एंड कोल्ड का। अब यहाँ पे जो है ना, यहाँ Diverter लगा हुआ है। देखिए जैक्वार का फोर वे Diverter लगा है। अब Diverter में भी आपको जो है लेफ्ट साइड में हॉट वाटर रखना है, राइट साइड में कोल्ड वाटर रखना है। हाइट में आपको बताता हूँ Diverter का कितना रखना है। देखिए two inlet two outlet diverter है, मैं आपको समझाता हूँ टू इनलेट क्या है, टू आउटलेट क्या है। देखिए यहाँ पे जो हॉट वाटर आ रहा है ये पहला इनलेट हो गया। उसके बाद यहाँ पे राइट साइड में कोल्ड वाटर आ रहा है, ये दूसरा इनलेट हो गया। उसके बाद अब आउटलेट समझिए, देखिए पहला आउटलेट यहाँ पे हो गया ये नीचे स्पाउट वाला, दूसरा आउटलेट यहाँ पे हो गया ये Shower वाला। तो इस तरह से यहाँ पे इसको फोर वे Diverter बोला जाता है। टू इनलेट टू आउटलेट है। इसमें भी लेफ्ट साइड में हॉट वाटर रहेगा, राइट साइड में हमेशा कोल्ड वाटर रहेगा। अब नीचे यहाँ पे एक स्पाउट आउटलेट है, उसके बाद ऊपर यहाँ पे एक Shower आउटलेट है। अब हाइट मैं आपको बताता हूँ। देखिए Diverter का हाइट टाइल्स वाले सरफेस से, टाइल्स वाले कंप्लीट सरफेस से यहाँ पे जो हैंडल लगेगा Diverter का कार्टे सेंटर पॉइंट वो मेजर करेंगे। मिनिमम टाइल्स वाले सरफेस से 40 इंच रखेंगे, मैक्सिमम 42 इंच रखेंगे, यानी कि कम से कम 40 इंच, मैक्सिमम इसको आप 42 इंच रखेंगे। साथ में स्पाउट है, स्पाउट के पॉइंट का जो हाइट है टाइल्स वाले सरफेस से कम से कम 30 इंच, मैक्सिमम 32 इंच रखेंगे। अब Shower के पॉइंट का जो हाइट है ये आपको रखना है मिनिमम टाइल्स वाले सरफेस से कम से कम छः फीट, मैक्सिमम सात फीट रखेंगे। सात फीट रखने का बेनिफिट ये है कि छः फीट के आदमी भी ईजिली नहा पाएंगे। अगर Shower का हाइट आप टाइल्स वाले सरफेस से छः फीट रखते हैं तो फिर छः फीट के आदमी को झुकना पड़ेगा या फिर बैठ के नहाना पड़ेगा, इंजॉय ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। इसलिए यहाँ पे Shower के पॉइंट का जो हाइट है टाइल्स वाले सरफेस से कम से कम छः फीट, मैक्सिमम आपको सात फीट रखना है। अब लाइन आगे जा रहा है, गीजर का पॉइंट यहाँ पे है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए गीजर का पॉइंट जब आप बनाएंगे क्या ध्यान रखेंगे। देखिए गीजर के पॉइंट के लिए राइट साइड में हमेशा कोल्ड वाटर आएगा, लेफ्ट साइड में हमेशा हॉट वाटर आएगा। ध्यान रहे हमेशा जब भी आप गीजर का पॉइंट बनाएं तो गीजर के पॉइंट में दोस्तों देखिए इनलेट में आप यानी कि गीजर वाले टैंक को जो भरेगा उसमें किसी भी साइज़ का पाइप रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है।
लेकिन लेकिन देखिए हॉट वाटर में हमेशा आपको आधा इंच या फिर पौना इंच का लगाएंगे। गलती से यहाँ पे दोनों में अगर सेम साइज का पाइप आपने लगा दिया तो फिर प्रेशर में फ्लक्चुएशन होगा, कस्टमर कंप्लेन करेगा। गीजर वाला जो पानी है वो कम ज़्यादा करके आता है, क्योंकि मोटा डाया का पाइप डालेंगे हॉट वाटर में तो गीजर वाले टैंक का जो आउटलेट है वो आधा इंच होता है, पानी आधा इंच फ्लो होगा। और मोटा डाया का पाइप आप रखेंगे तो पानी क्या होगा, पहले भरेगा फिर गिरेगा, भरेगा फिर गिरेगा, यानी कि फ्लक्चुएशन आएगा, पानी एक बार स्टोर होगा फिर गिरेगा, स्टोर होगा फिर गिरेगा। तो ये ध्यान रखना आपको गीजर के पॉइंट के लिए, इनलेट के लिए आप किसी भी साइज़ का पाइप लगाइए, लेकिन आउटलेट के लिए यानी हॉट वाटर के लिए आप हमेशा आधा इंच या फिर पौना इंच का पाइप लगाएंगे। देखिए हाइट मैं आपको बताता हूँ। देखिए गीजर का जो हाइट है टाइल्स वाले सरफेस से कम से कम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम आप सात आठ नौ रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद अब ये लाइन इस तरह से मेन आगे निकल रहा है, आप देख सकते हैं ऊपर वाला जो पाइप है ये सवा इंच का आउटलेट डाला गया है, जा रहा है ये दूसरे Bathroom में, ठीक है। तो इस तरह से आपको मेन आउटलेट निकालना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे ये जो पाइप है एक इंच का है, फ्रेश वाटर भी देना था Bathroom में, और ऊपर जो ये सवा इंच का आप देख रहे हैं मेन आउटलेट है। अब यहाँ से इसको मैं इस तरह से देखिए होल करके बाहर निकाल दिया। चलिए दूसरे Bathroom में दिखाता हूँ। देखिए दूसरे Bathroom में एंट्री किया मैं, अभी यहाँ पे अंधेरा है, आप लोग मैनेज कर लीजिए। यहाँ पे ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं क्योंकि नॉर्मल फिटिंग है जो कि मैं पहले बता चुका हूँ। देखिए यहाँ भी वाल मिक्सर का पॉइंट है, हाइट वगैरह तो मैंने बता दिया। उसके बाद एक पॉइंट होल्ड करके इधर मैं निकाल दिया। अब ये लाइन देखिए आगे जा रहा है, यहाँ पे यहाँ पे इंडियन सादा सीट आएगा। दो पॉइंट है, एक टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए, एक हेल्थ फ्यूसेट के लिए। अब लाइन यहाँ से आगे जा रहा है वॉशिंग मशीन के लिए। देखिए वॉशिंग मशीन का पॉइंट बनाया गया है, इसका जो मिनिमम हाइट है आप रखेंगे टाइल्स वाले सरफेस से 42 इंच, मैक्सिमम 44 इंच रखेंगे। अब यहाँ से ये लाइन देखिए गया आगे Wash Basin के लिए। देखिए Wash Basin का पॉइंट है, इसका जो हाइट है टाइल्स वाले सरफेस से मिनिमम आपको अठारह इंच रखना है, मैक्सिमम आप बाईस इंच रखेंगे। उसके बाद अब देखिए अब एंट्री किया मैं किचन के अंदर। आप लोग कहीं जाना मत, वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी मैं दे रहा हूँ आप किचन के बारे में। देखिए ऊपर यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे जो है गीजर का पॉइंट बनाया गया है, नीचे वाला लाइन सवा इंच का है, रिड्यूस किया एक इंच में। उसके बाद देखिए one by one by two का ब्रास्टी दिया, ब्रास्टी दिया, राइट साइड में कोल्ड वाटर है, लेफ्ट साइड में हमेशा हॉट वाटर आता है। और सेम चीज़ वहीं यहाँ पे फॉलो करना है गीजर के पॉइंट के लिए। हमेशा यहाँ पे इनलेट में आप किसी भी साइज़ का पाइप दीजिए, लेकिन आउटलेट के लिए हमेशा आधा या फिर पौना का पाइप देना है। तो ये गीजर का हो गया। यहाँ पे अब हाइट इसका वही रहेगा, टाइल्स वाले सरफेस से मिनिमम आप छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात रखेंगे, आठ रखेंगे, नौ रखेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये गीजर का हो गया। उसके बाद अब दोनों लाइन यहाँ पे इस तरह से नीचे आएगा। यहाँ पे देखिए इस तरह से दोनों लाइन नीचे आ रहा है। अब यहाँ पे ये जो कोल्ड वाटर वाला है टैंक से आ रहा है, ये एक इंच का है। उसके बाद गीजर वाला अपना पौना इंच का पाइपलाइन है, दोनों इस तरह से नीचे आ रहा है, आप देख सकते हैं। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे मैं दिया हूँ, यहाँ पे अपना आएगा सिंक मिक्सचर का पॉइंट।
अब यहाँ पे सिंक मिक्सचर के लिए किस तरह से सेटअप किया गया है मैं आपको समझाता हूँ। बहुत ही बढ़िया सेटअप है यहाँ पे, आप लोग ध्यान से समझिए। देखिए तीन पॉइंट दिख रहा है, सबसे लेफ्ट वाला जो है ये हॉट वाटर है, ऊपर आपने देखा ये गीजर का है, पौने इंच का पाइप है। और उसके बाद बीच वाला जो है ये एक इंच का पाइप है। उसके बाद राइट साइड वाला ये जो है ये भी एक इंच का पाइप है, लेकिन ये फ्रेश वाटर है, मोटर वाला है। बीच वाला जो है ये कोल्ड वाटर है, उसके बाद ये हॉट वाटर है। तीन पॉइंट यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे सेटअप इस तरह से किया गया है कि जो है कस्टमर अगर बोलता है कि मुझे हॉट वाटर कोल्ड वाटर चाहिए सिंक मिक्सचर में, तो हॉट एंड कोल्ड में लगाएंगे यहाँ पे सिंक मिक्सचर। उसके बाद कस्टमर बोलता है कि मुझे फ्रेश वाटर, उसके बाद कोल्ड वाटर चाहिए सिंक मिक्सचर में, तो हॉट वाला छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे फ्रेश वाले में, उसके बाद कोल्ड वाले में जो टैंक से आ रहा है उसमें लगा देंगे अपना सिंक मिक्सचर। तो इस तरह से यहाँ पे सेटअप किया गया है, बहुत ही बढ़िया रहेगा। उसके बाद अब देखिए डिस्टेंस मैं आपको बताता हूँ हॉट एंड दोनों के बीच का, हॉट एंड कोल्ड का, उसके बाद कोल्ड एंड फ्रेश वाटर का मिनिमम जो डिस्टेंस है आपको कम से कम छः इंच रखना है, मैक्सिमम सात इंच रखना है, सात से ज़्यादा मत रखना, नहीं तो फिर इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। चाहे वाल मिक्सचर हो या फिर सिंक मिक्सचर हो, आपको एक्स्ट्रा मार्केट में अलग से लेग खरीदना पड़ेगा, नब्बे डिग्री वाला लंबा वाला। इसलिए वो सब तामझाम पालने से अच्छा है इसको आप मिनिमम छः इंच रखिए, मैक्सिमम सात इंच रखिए, इंस्टॉल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब सिंक मिक्सचर का हाइट मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए किचन का जो प्लेटफॉर्म है वहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ, किचन के प्लेटफॉर्म से मिनिमम जो हाइट है सिंक मिक्सचर के पॉइंट का आपको रखना है छः इंच, मैक्सिमम इसको आप रखेंगे आठ इंच। मिनिमम छः इंच, मैक्सिमम आठ इंच रखेंगे किचन के प्लेटफॉर्म से। उसके बाद यहाँ पे देखिए अगर मैं बताऊं आपको किचन का जो फ्लोर है यानी कि फर्श है उसके लेवल से, तो देखिए किचन का जो प्लेटफॉर्म है वो फ्लोर लेवल से मिनिमम जो होता है वो तीस इंच होता है, मैक्सिमम वो जो होता है वो बत्तीस इंच होता है। तो फ्लोर से यहाँ पे सिंक मिक्सचर का जो पॉइंट है किचन वाले फ्लोर से मिनिमम आपको थर्टी सिक्स इंच रखना है, मैक्सिमम आप इसको थर्टी एट इंच रखेंगे। उसके बाद अब देख सकते हैं इस तरह से पाइप फिटिंग हुआ है। अब ये लाइन आगे जा रहा है और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ मेट्रोपोल। मेट्रोपोल के बारे में आपको बताऊंगा, फ्लश करके प्रेशर भी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से वो काम करता है। कुछ इस तरह से यहाँ पे फिटिंग पूरा यहाँ का कंप्लीट है। चलिए आगे दिखाता हूँ मेट्रोपोल। ये देखिए आ गया मैं मेट्रोपोल वाले जगह पे। अभी आप देख रहे हैं सवा इंच का पाइपलाइन दिख रहा है। अब प्रेशर भी मैं आपको दिखाऊंगा टेस्ट करके, लेकिन उससे पहले सबसे पहले आप यहाँ पे ये समझिए कि ये जो Metropole Flush valve है, पुश वाल्व है, किस तरह से काम करता है, कौन सी सावधानियाँ आपको बरतनी है ताकि जो है प्रॉब्लम ना आए। क्योंकि मेरे पास बहुत सारा कॉल आता है, कस्टमर जो है एक से बढ़ के एक समस्या लेके आते हैं मेट्रोपोल के बारे में। कोई बोलता है आवाज़ आ रहा है, कोई बोलता है लीक कर रहा है, कोई बोलता है ठीक से फ्लश नहीं हो रहा है। तो सब कुछ मैं आपको बताऊँगा कौन कौन सी बारीकियाँ आपको ध्यान रखना है इंस्टॉल जब आप कर रहे हो। तो देखिए मेट्रोपोल मैं आपको बताता हूँ। देखिए कुछ लोग इसको जो है Flush valve बोलते हैं, तो मेट्रोपोल इसका सही नाम है, मेट्रोपोल पुश Flush valve इसका पूरा नाम है। देखिए दो तरह का आता है, एक तो होता है जिसमें इनलेट सवा इंच, आउटलेट सवा इंच होता है, और एक जो होता है वो जिसका इनलेट है डेढ़ इंच होता है, आउटलेट सवा इंच होता है। तो दो तरह का आता है, डेढ़ बाई सवा और सवा बाई सवा, ठीक है, इस तरह से। लेकिन आपको लगाना कौन सा है, तो दोनों ही सही है। अब दोनों का लगाने का तरीका जो है थोड़ा सा अलग हो जाता है। देखिए अगर मेट्रोपोल सवा बाई सवा का है तो क्या करना आप समझिए। देखिए अभी देखिए ये जो मेट्रोपोल में लगाया हूँ सवा बाई सवा का है, सवा बाई सवा इंच इनलेट है, सवा इंच आउटलेट है। तो अगर आप इसको ऐसे ही लगाएंगे और सवा इंच का लाइन ले जाकर टैंक में कनेक्ट कर देंगे तो फिर जब कोई फ्लश करेगा तो जो है एयर आएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है हर वीडियो में पानी जब किसी भी ऑब्जेक्ट से टकराता है तो उसका प्रेशर थोड़ा सा डिक्रीज हो जाता है, आगे का जो फ्लो है। इसलिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, अगर आपके पास सवा बाई सवा का मेट्रोपोल है तो देखिए इनलेट सवा इंच है, आउटलेट भी सवा इंच है। बस आपको क्या करना है, इसको थोड़ी दूर ले जाके, जैसे ये जा रहा है ऊपर देख रहे हैं ना मेरा ये इनलेट जो आ रहा है टैंक से, इसको मैं रिड्यूस कर दिया हूँ ऊपर टैंक के पास, उसको मैं डेढ़ इंच लाइन डाल दिया। इस तरह से आपको करना है। अभी ये सवा बाई सवा का तो ऐसा नहीं कि आपको जो है यहाँ से शुरू से लेकर लास्ट तक टैंक तक मैं सीधा सवा इंच का ही डाल दूँ, तो फिर प्रेशर में दिक्कत आएगा, एयर आएगा, वही कस्टमर कंप्लेन करते हैं। तो ये था सवा बाई सवा वाले मेट्रोपोल को फिट करने की जानकारी। उसके बाद अगर मैं आपके पास मेट्रोपोल जो है वो डेढ़ बाई सवा है, यानी कि इनलेट जो है डेढ़ इंच है, आउटलेट सवा इंच है, तो उस केस में कोई दिक्कत ही नहीं है। सीधा आपको क्या करना है, आउटलेट में सवा इंच का पाइप डालना है, चाहे वालंग कमोड हो या फिर इंडियन सादा सीट हो, डीसा पेन। अब उसमें इनलेट जो है डेढ़ इंच का है, डेढ़ बाई सवा है, तो डेढ़ इंच का जो पाइप है वो सीधा ले जाके टैंक में आपको कनेक्ट कर देना है डेढ़ बाई सवा वाले मेट्रोपोल में, कोई भी दिक्कत नहीं इंस्टॉल करने में। और सवा बाई सवा का मेट्रोपोल है तो मैंने आपको बताया है इनलेट जो है सवा इंच वाला जो टैंक से आ रहा है मेट्रोपोल में, उसको थोड़ी दूर आप डेढ़ इंच पाइप लाइए, उसके बाद उसको सवा इंच कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो वो सवा बाई सवा वाला मेट्रोपोल जो है वो डेढ़ बाई सवा की तरह काम करने लगता है। अब आइए मैं आपको दिखाता हूँ मेट्रोपोल जो है वो फ्लश करके किस तरह से वर्क करता है। वो
फ्लश वाल लगा है, डेढ़ इंची का लाइन है, डेढ़ इंची से रिड्यूस करके सवा इंची का फ्लश वाल लगा है। फ्लश वाल लगा के देखिए यहाँ एल्बो दिए, एल्बो दे के यहाँ एक ब्लैक वाशर दे के इसमें बूस लगाए हैं। बूस लगाने से क्या फ़ायदा है, लीकेज नहीं मारेगा। कि इंडियन सीट लगा है। देखिए फ्लश वाल, फ्लश वाल देखिए कैसे काम करता है। देखिए इसको घुमाएंगे, कम बेसी कर सकते हैं पानी को, पानी कंट्रोलर है। यहाँ से एक बार फ्लश करेंगे, एक बार देखिए, एक बार सारा से पूरा फ्लश, कितना तगड़ा पानी आ रहा है प्रेशर। एक बार पुश करिए, इसको छोड़ दीजिए। यहाँ डाउन स्लेप नहीं बना था इसलिए पंद्रह इंची उठा है, यहाँ डाउन स्लेप नहीं बना है।
कुछ ज़रूरी फिटिंग और भी आपको बताना, एक्सप्लेन करना। देखिए दो पॉइंट यहाँ पे दिख रहा है, दरअसल ओडिशा पैन के साथ में है, एक जो है हेल्थ फ्यूचर का है और एक जो है वो है टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए। इसका जो टाइल्स वाले सरफेस से हाइट है आप चौदह इंच रखेंगे मिनिमम, मैक्सिमम सोलह। उसके बाद देखिए यहाँ पे वॉल मिक्सर है, साथ में एक फ्रेश वाटर का पॉइंट यानी कि मोटर वाला। अब सबका तो मैंने आपको बता दिया वॉल मिक्सर का हाइट वगैरह क्या रखना है। साथ में देखिए गीजर है, Shower है, सब कुछ मैंने आपको बताया है। अब कुछ फिटिंग आगे भी मैं आपको दिखाता हूँ। Wash Basin का है, हॉट एंड कोल्ड का, कि किस तरह से पॉइंट आप बनाएंगे, आगे मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये लाइन गया है उधर आगे, ये जो है ये है अपना वॉशिंग मशीन के लिए। हाइट मैंने आपको बता दिया मिनिमम 42 मैक्सिमम 44 इंच रखेंगे। उसके बाद देखिए अब ये लाइन जा रहा है यहाँ पे आगे Wash Basin के लिए, हॉट एंड कोल्ड लाइन दोनों है, दोनों ही आ रहा है। यहाँ पे थ्री फोर का पाइप है दोनों। देखिए सॉरी एक जो है कोल्ड वाटर एक इंच का है, उसके बाद ये पौना इंच का है। देखिए दोनों यहाँ पे आ रहा है। देखिए अब राइट साइड कोल्ड वाटर है, लेफ्ट साइड में यहाँ पे हॉट वाटर है। उसके बाद पानी को ड्रेन करने के लिए बॉटल ट्रैप यहाँ पे लगाया गया है। ठीक है, बॉटल ट्रैप जो है लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि जो है स्मेल ना करे, बीमारियाँ ना फैले। उसका जो हाइट है दोनों का मैं आपको बताता हूँ। देखिए मिनिमम जो है आप सोलह इंच रखेंगे, मैक्सिमम इसको आप अट्ठारह इंच पे रखेंगे। इन द रियर के इसको आप बीस इंच पे भी रख सकते हैं। पूरा पाइप फिटिंग यहाँ पे कंप्लीट है। स्टेयर वाला एरिया है, ग्राउंड फ्लोर पे हूँ मैं, दो पाइप यहाँ पे दिख रहा है, दोनों ही आउटलेट है यहाँ पे। उसके बाद देखिए फर्स्ट पे आया तीन आउटलेट यहाँ पे, एक जो है डेढ़ इंच का है, दो सवा इंच का आउटलेट है, इस तरह से निकाला गया है बाहर। अब ये जा रहा है ऊपर टैंक में कनेक्ट हो जाएगा। प्रेशर को मेंटेन करने के लिए आप जो अपने हिसाब से आउटलेट निकालेंगे।